हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। और दोस्तों आज बहुत मजा आने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर ये टॉपिक समझ में नहीं आता, कठिन है। देखिए सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक यही है, बहुत आसान है इस मॉडल्स का यूज करना। और हम डिस्कस कर रहे हैं मॉडल्स पर, और आज के हमारे टॉपिक है should, must और ought to. इन तीनों का ही मतलब होता है हिंदी में चाहिए, इस सेंस में हम इनका यूज करते हैं। और इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा इनके साथ बी, हैव और हैव बीन का यूज किस प्रकार से किया जाता है, इसलिए बहुत इंटरेस्ट आने वाला है। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपको कहा, क्या काम करना है, केवल इस वीडियो को आखिरी तक देखना है और ध्यान से देखना है, बस इतना सा काम करना है, आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर, कभी नहीं भूलोगे जिंदगी में, और एग्जाम में पूरे में से पूरे नंबर आपको मिलेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, और सारे जितने भी मॉडल्स हैं उन सब पर मैंने एक कॉमन वीडियो बना रखा है, यदि आपने नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिए, आपके डाउट सारे क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो के आखिरी में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ देखते हैं हम, should का मतलब होता है चाहिए, must का मतलब भी चाहिए, ought to का मतलब भी चाहिए। तो भैया सभी का मतलब चाहिए तो अलग-अलग की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो देखिए चिंता ना करो, मैं समझा देता हूँ। देखिए should का यूज हम करते हैं चाहिए कब, जब जनरल एडवाइस या सजेशन हो, यानी सामान्य सलाह या सुझाव। देखिए दिन भर में बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो हमें सलाह देते हैं, सजेशन देते हैं, तो वो जितने भी जो सामान्य यानी एडवाइस है उनके लिए हम should का यूज करते हैं। अब उनको हम माने या ना माने हमारी मर्जी, सामने वाला माने या ना माने उसकी मर्जी। तो जनरल एडवाइस के लिए हम should का यूज करते हैं। दूसरा है must. Must का मतलब होता है चाहिए, लेकिन यह लिखा है अवश्य या जरूर। इसका यूज कहाँ किया जाता है? स्ट्रॉन्ग एडवाइस, जब जोरदार सलाह हो, ड्यूटी यानी कर्तव्य, ऑब्लिगेशन या कंपल्सन यानी बाध्यता या अनिवार्यता हो। तो देखिए आप, आप कई बार ऐसे सेंटेंस बोलते हो कि आपको ये अवश्य करना चाहिए, आपको ये जरूर करना चाहिए, तो वहां जो है ना स्ट्रॉन्ग एडवाइस हो गई, कंपल्सन हो गया, बाध्यता हो गई कि अब वो करना ही आपको पड़ेगा, तो वहां हम must का यूज करते हैं। दूसरा must का यूज है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, यानी जब प्रबल संभावना हो या जोरदार संभावना हो, उस सेंस में must का यूज करते हैं। तीसरा है ought to, इसका मतलब होता है चाहिए, और यूज करते हैं मोरल एडवाइस और मोरल ऑब्लिगेशन यानी नैतिक सलाह और नैतिक कर्तव्य। ये क्या होता है? देखिए जब हमारे अंदर मन से फीलिंग आए कि वास्तव में हमें ऐसा करना चाहिए, हमें अपने बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए, हमें अपने अध्यापकों की आज्ञा का पालन करना चाहिए, हमें देश की सेवा करनी चाहिए, ऐसे सेंस में हम ought to का यूज करते हैं, वो ज्यादा बेटर होता है बजाय should की। क्लियर है? अब यहाँ पे देखिए एग्जाम में आपको मैं एक क्लू दे देता हूं, क्या यदि ought to आपको यूज करना होगा तो टू लिखा होगा, उसके बाद वर्ब आएगी, तो टू और वर्ब दिया हुआ हो तो आप ought का यूज कर दें, ब्रैकेट में आपको लिखा होगा मोरल एडवाइस या मोरल ऑब्लिगेशन, तो ये इस तरह लिखा हुआ है तो आप ऑट का यूज कर दे, टू आपको दिया हुआ होगा और उसके बाद फिर वर्ब दी हुई होगी। क्लियर है? अब देखिए एग्जाम्पल लीजिए, उसे सच बोलना चाहिए, जनरल एडवाइस है, सामान्य एक तरह से सजेशन है कि उसे सच बोलना चाहिए, वो बोले ना बोले उसकी मर्जी है, तो आप यूज करोगे शुड, तो he should speak the truth, तो सब्जेक्ट इसके बाद शुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म स्पीक। लेकिन अगर ये ऐसा हो कि उसे अवश्य सच बोलना चाहिए, अब आपकी उसकी बाध्यता हो गई कि उसे सच बोलना ही चाहिए, तो अब आप यहाँ मस्ट का यूज करोगे। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एडवाइस हो गई, तो he must speak the truth. और तीसरा है he ought to speak the truth. जब हमारे अंदर मन से ऐसी फीलिंग आए, यानी कि जो नैतिक सलाह या नैतिक कर्तव्य की बात हो रही तो आप ऑट टू का यूज करोगे। और मैंने बताया जब एग्जाम में पूछा जाएगा तो ये खाली दिया होगा टू और स्पीक लिखा होगा, तो आप समझ जाओ कि ऑट का यूज करना है। ब्रैकेट में आपसे दिया जाएगा मॉरल एडवाइस या मॉरल ऑब्लिगेशन। कॉन्सेप्ट क्लियर? चलिए अब हम एक एक को देख लेते हैं। देखिए शुड का मतलब चाहिए, उसे अंग्रेजी सीखनी चाहिए, जनरल एडवाइस है तो ही शुड लर्न इंग्लिश। तुम्हें कठिन मेहनत करनी चाहिए, यू शुड वर्क हार्ड. अब वो करे ना करे उसकी मर्जी, यानी सलाह देनी थी दे दी। रानी को अपना काम करना चाहिए, तो Rani should do her work. इनका नेगेटिव भी बना सकते हैं, तो रानी शुड फिर नॉट लगाओगे डू हर वर्क. इनका इंट्रोगेटिव बना सकते हैं, पहले आप शुड का यूज करोगे फिर सब्जेक्ट फिर वर्ब, तो should Rani do her work. W H family भी यूज की जा सकती है इनके साथ, तो पहले डब्ल्यू एच फैमिली वाई, फिर शुड, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, है ना, तो why should Rani do her work. Clear concept? Next है शुड, और शुड का एक और यूज है क्या, कंडीशनल सेंटेंस में लेस्ट के साथ हम शुड का यूज करते हैं। इसको समझ लीजिए, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। संभल कर चलो, कहीं ऐसा ना हो तुम गिर जाओ, तो कहीं ऐसा ना हो इस सेंस में हम लेस्ट के साथ शुड का यूज करते हैं। देखिए कैसे, वॉक केयरफुली, संभल कर चलो, वॉक केयरफुली, लेस्ट सब्जेक्ट क्या है तुम, तो यू, इसके बाद शुड और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो यू शुड फॉल. मेहनत करो, कहीं ऐसा ना हो तुम फेल हो जाओ, तो work hard lest you should fail. तो इस सेंस में आपको यूज करना है, कहीं ऐसा ना हो कि, इसमें आपको लेस्ट के साथ शुड का यूज करना है। क्लियर है? तो एग्जाम में यदि पूछा जाएगा तो लेस्ट आपको दिया हुआ होगा तो आपको केवल शुड लगाना है। क्लियर? अब नेक्स्ट आ जाइए मस्ट। मस्ट के बारे में मैंने डिटेल आपको बता दी, एग्जाम्पल देख लेते हैं।
सब्जेक्ट must और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। उसे अवश्य अंग्रेजी सीखनी चाहिए। देखिए ऑब्लिगेशन हो गई, बाध्यता हो गई, स्ट्रॉन्ग एडवाइस हो गई, अवश्य, तो ही must learn English. तुम्हें अवश्य कठिन मेहनत करनी चाहिए, तो you must work hard. रानी को अवश्य अपना काम करना चाहिए, तो Rani must do her work. Negative बना सकते हैं तो Rani must not do her work. Interrogative must Rani do her work. यहाँ एम कैपिटल आएगा, इसको ध्यान रखना, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है तो आप इसमें सुधार कर लें और एम जो है ये कैपिटल होगा क्योंकि फर्स्ट लेटर है ना, तो कैपिटल में आएगा। तो must Rani do her work, clear है। Why must Rani do her work, तो इस तरह से हम वाई यानी डब्ल्यू एच फैमिली के साथ भी बना सकते हैं। तो why must Rani do her work. Next है must. देखिए must का एक और यूज मैंने बताया था, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, यानी जब जोरदार प्रबल संभावना हो उस सेंस में इसका यूज किया जाता है। जैसे आज अवश्य बारिश होगी, अगर मैं कहूं कि आज बारिश होगी तो आप मे का यूज करोगे, ठीक है। यदि पॉसिबिलिटी कम होती तो आप माइट का यूज करते, लेकिन अवश्य बारिश होगी, यहाँ must का यूज करना स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, बहुत ज्यादा संभावना है, 99% संभावना है, तो आप क्या यूज करोगे, it must rain today, clear. लेकिन आज रात, वह आज रात अवश्य आएगा, अवश्य आएगा, बहुत ज्यादा प्रबल संभावना है, must का यूज करो, ही must come tonight. शायद आज बारिश होगी, तो मैंने कहा था इस तरह के सेंटेंस में आप मे या माइट का यूज कर सकते हैं। तो आई मे या माइट रेन टुडे, यदि संभावना थोड़ी ज्यादा है तो मे, कम है तो माइट, लेकिन बहुत ज्यादा है तो आप must का यूज करोगे, क्लियर है। तो मैं यह समझाने के लिए पूरे एग्जाम्पल दे देता हूं। आज बारिश नहीं भी हो सकती, इसके लिए आप मे नॉट का यूज करते हैं। तो देखिए मैंने कहा मे नॉट जो है संभावना बिल्कुल नहीं के सेंस में नहीं होता, इसका मतलब होता है हो भी सकती है, यानी कुछ परसेंट संभावना होती है मे नॉट. लेकिन यदि आज बारिश नहीं होगी तो नहीं होगी सेंस में बिल्कुल नहीं होगी, तो फिर आप कांट का यूज करो, तो इट कांट रेन टुडे। तो मैंने यहाँ पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया, ये अलग से video होना चाहिए था लेकिन इसी में मैंने बता दिया, अब आपको दिक्कत नहीं होगी। यदि प्रबल संभावना है तो must का यूज करोगे आप, ठीक है। और फिर जैसे आप पॉसिबिलिटी के लिए करते ही हो, मे माइट का कम संभावना है, उससे भी कम है तो माइट का, है ना, मे नॉट का भी कर सकते हो, लेकिन बिल्कुल नहीं है तो फिर आप कांट का यूज करोगे, क्लियर। नेक्स्ट ought to, इसका मैंने यूज बता ही दिया आपको, एग्जाम्पल ले लेते हैं।
हमें अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए। देखो अंदर से फीलिंग आ रही है कि वास्तव में हमें करना चाहिए, तो we ought to obey our parents. Clear? हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, we ought to serve our country. इसका नेगेटिव बना सकते हो आप, we ought फिर नॉट लगा करके फिर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखोगे, ठीक है, सर्व our country. इसका आप इंट्रोगेटिव बना सकते हो, तो यहाँ ऑट पहले आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट, इसके बाद टू, और यदि ये भी नेगेटिव है तो आप यहाँ नॉट लगाओगे, टू सर्व और कंट्री। ध्यान रखिएगा यहाँ पे हमने इंट्रोगेटिव बनाया इसको, इसलिए यहाँ क्वेश्चन मार्क्स आएगा, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ क्वेश्चन मार्क्स आएगा। क्लियर है कॉन्सेप्ट? हमें गुरुजनों का सम्मान करना चाहिए, तो we ought to respect the teachers. Clear है ना? देखिए ऐसी बातें जो अंदर से आवाज दे रही है कि भैया ऐसा करना चाहिए, मजा आ रहा होगा। नेक्स्ट है हम should, must और ought to के साथ बी का यूज कैसे करते हैं। जैसे should be, must be या ought to be, इसका यूज हम should, must और ought to के पैसिव वॉइस के रूप में करते हैं। तो पैटर्न होगा सब्जेक्ट, फिर should be या must be या ought to be, इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, यदि ऑब्जेक्ट दिया है तो बाय का यूज करोगे। ये कार्य तुम्हारे द्वारा किया जाना चाहिए, तो यहाँ जाना चाहिए इस सेंस में हम यूज करते हैं किया जाना चाहिए। तो आप लिखोगे this work should be done by you, तो should be, इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाय और फिर ऑब्जेक्ट। ये कार्य तुम्हारे द्वारा अवश्य किया जाना चाहिए, अवश्य आ गया, must be का यूज करोगे, पैसिव वॉइस है, this work must be done by you. अपने बुजुर्गों का सम्मान किया जाना चाहिए, मैंने यहाँ ought to के लिए स्पेशल जो है एग्जांपल ले लिया, तो your elders ought to be respected, तो ought to फिर बी का यूज करोगे। क्लियर है? नेक्स्ट, should, must और ought to के साथ बी का यूज हम जो है होना चाहिए इस सेंस में भी करते हैं, जब हमें वर्ब नहीं दी हुई हो, नाउन या एडजेक्टिव दिया हुआ हो। जैसे हमें ईमानदार होना चाहिए, तो we should be honest, simple advice है। हमें अवश्य ईमानदार होना चाहिए, तो we must be honest, या यहाँ we ought to be honest, इस तरह का भी यूज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ should be के बाद जो ऑनेस्ट है, ये हम यहाँ मैंने कहा कि नाउन या एडजेक्टिव का यहाँ यूज होता है, यहाँ कोई वर्ब नहीं दी हुई है, इसलिए तो इसका मतलब होता है होना चाहिए। नेक्स्ट, उसे विनम्र होना चाहिए, तो ही should be polite या ही must be polite या he ought to be polite. Clear? Next, must be का एक यूज है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, प्रबल संभावना के लिए।
जब वर्ब हमारे पास नहीं दी हुई हो, यानी नाउन या एडजेक्टिव हो, वह अवश्य पागल होगा, प्रबल संभावना, बहुत ज्यादा संभावना है, उसको देख के आपको लग रहा है वो अवश्य पागल होगा, उसकी हरकतें ऐसी है, तो आप क्या लिखोगे? ही must be mad. वह जरूर मुकेश की माँ होगी, तो she must be Mukesh mother. वह अवश्य किसान होगा, उसको देख करके, उसकी वेशभूषा देख करके आपको लग रहा है तो वो अवश्य किसान होगा, तो आप लिखोगे इसको क्या कि he must be a farmer. यदि यहाँ पॉसिबिलिटी कम होती तो आप क्या लिखते? He may be a farmer, he might be a farmer, लेकिन यह बहुत ज्यादा है तो he must be a farmer. Clear? Must be का यूज हम कंटिन्यूअस फॉर्म में भी करते हैं। तो कंटिन्यूअस फॉर्म में यहाँ must be के साथ वर्ब के साथ आईएनजी आता है। रवि आज रात अवश्य आ रहा है, तो देखिए अवश्य आ रहा है, है ना, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे Ravi must be coming tonight. तो यहाँ क्या है, ये बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि रवि आज रात अवश्य आ रहा है, तो Ravi must be coming tonight. वह अवश्य नहीं पढ़ रहा है, तो he must not be reading. Clear है? Must के बाद नॉट, फिर बी आएगा, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। तो कंटिन्यूअस फॉर्म में भी हम must का यूज करते हैं। नेक्स्ट, should, must और टू के साथ हैव का यूज, और इसका सेंस होता है चाहिए था। जब हैव लग गया तो था लग गया, यानी चाहिए था। क्लियर है? यहाँ पे इनके साथ हैव के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, जैसे should have verb की थर्ड फॉर्म, must have verb की third form, ought to have और वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखिए उसे सच बो-, उसे सच बोलना चाहिए था। देखिए यहाँ जब should, must और टू के साथ हैव लग जाता है ना, तो एक तरह से पश्चाताप होता है, यानी रिग्रेट होता है, पछतावा होता है। कैसे? उसे सच बोलना चाहिए था लेकिन वो बोला नहीं, तो अब केवल पछताने के अलावा कुछ नहीं है। तो आप लिखोगे ही should have, तो should have वर्ब की third form spoken the truth. ऐसे ही उसे अवश्य सच बोलना चाहिए था, must का यूज कर दो तो he must have spoken the truth. यहाँ पे ought to का भी यूज कर सकते हो, तो he ought to have spoken the truth. तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए थी, तो you should have helped him, या you must have helped him, या you ought to have helped him. तो मैंने सारे एग्जाम्पल ले लिए, सभी को एक साथ समझाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ, बहुत इंटरेस्ट आ रहा होगा, बहुत मजा आ रहा होगा। नेक्स्ट है must have के साथ हम स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी उसका भी यूज करते हैं।
आपने मेरा नाम अवश्य सुना होगा। यदि ये ऐसा होता कि आपने मेरा नाम सुना होगा, शायद आपने मेरा नाम सुना होगा, तो आप मे हैव या माइट हैव का यूज करते हैं, लेकिन यह अवश्य है, आपने मेरा नाम अवश्य सुना होगा, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, तो Must Have का यूज करोगे। तो he must have heard my name, must have verb की थर्ड फॉर्म। वह जरूर बस से आया होगा, तो he must have come by bus. तो यहाँ कम केम कम, ये जो है थर्ड फॉर्म है, कम की कमी होती है, तो Must है और वर्ब की थर्ड फॉर्म। रवि ने मधु को अवश्य देखा होगा, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, प्रबल संभावना है, तो Ravi must have seen Madhu. Next है should, must और टू के साथ हैव बीन का, इसका मतलब होता है जाना चाहिए था, कोई कार्य किया जाना चाहिए था, और इनके हम should have, must have और टू हैव के पैसिव वॉइस के रूप में इनका यूज करते हैं। इनके साथ हैव बीन लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट दिया है तो बाय का यूज करेंगे। सच उसके द्वारा बोला जाना चाहिए था, the truth should have been spoken by him. तो should have फिर बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म, हिम उसके पहले ऑब्जेक्ट के पहले बाय। सच उसके द्वारा अवश्य बोला जाना चाहिए था। आप क्या करोगे, Must Have Been का यूज कर दो, the truth must have been spoken by him, या the truth ought to have been spoken by him. पत्र टाइप किया जाना चाहिए था, किया नहीं गया, पछतावा हो रहा है, ये letter should have been type, ये letter must have been typed, अवश्य टाइप किया जाना चाहिए था, या फिर ये letter ought to have been type. Next must have been, must के साथ हैव बीन का यूज स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, प्रबल संभावना के लिए करते हैं। कमल को उसके द्वारा अवश्य पढ़ाया गया होगा, तो ये पैसिव वॉइस में ही है, तो अलग से लिया है मैंने इसका क्योंकि यहाँ स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी का यूज हो रहा है। तो Kamal must have been taught by him. किताब अवश्य छापी जा चुकी होगी, किताब, किसी किताब की बात हो रही है, किताब अवश्य छापी जा चुकी होगी, a book must have been printed. Should, must और Ought to का यूज हैव बीन इसके साथ लगा करके होना चाहिए था, इस सेंस में भी हम करते हैं जब वर्ब नहीं दी हुई हो। तो क्या होता है यहाँ नाउन या एडजेक्टिव होता है, जैसे उसे सावधान रहना चाहिए था, उसे सावधान रहना चाहिए था लेकिन वो रहा नहीं, यानी अब पछता रहा है, तो he should have been careful.
उसे अवश्य सावधान रहना चाहिए था। He must have been careful या he ought to have been careful. एक इंपॉर्टेंट बात और है, हमने ये मॉडल्स तो देख लिए चाहिए वाले, लेकिन एक और बात है, चाहिए किसके लिए? वांट, नीड, रिक्वायर, इनका मतलब भी चाहिए होता है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना आवश्यकता के सेंस में यूज करते हैं। वहां एडवाइस के रूप में, पॉसिबिलिटी के रूप में यूज किया था हमने, यहाँ इनका यूज करते हैं हम आवश्यकता के रूप में। जैसे मुझे एक मोबाइल चाहिए, अब देखिए ये उसकी आवश्यकता है ना, ये पॉसिबिलिटी तो है नहीं, ये एडवाइस तो है नहीं, तो मुझे एक मोबाइल चाहिए, यहाँ आप इनमें से किसी का यूज करोगे तो I want या I need या I require a mobile. उसे एक गिलास पानी चाहिए, उसकी आवश्यकता है, नीड है, तो ही नीड्स या ही वांट्स या he requires a glass of water. Concept clear हो गया होगा, सारे डाउट क्लियर कर दिए, आप कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब तो इंटरेस्ट आया होगा वीडियो देख के, तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, फैला दो सभी बच्चों तक, ताकि सब इसको आसानी से समझ सके। बड़े एंजॉयमेंट के साथ मैंने इसको समझाने का प्रयास किया है। तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA. धन्यवाद।